चौधरी अधीर उठे और इसी अधीरता में विवादित बयान दे बैठे अधीर रंजन चौधरी ने पिया मोधी और ग्रह मंत्री अमिशा को घुस्पैटिया कह दिया जिसके बाद विवाद मजगिया और नराज बीजेपी ने सोरिया गांधी और रहुल गांधी तक से माफी की मांग कर डाली संसस से लेकर सड़क तक नागरिता संचोधन बिल पर बबाल मजगिया है इस जुआला में घीका काम किया कॉंग्रस नेता अथिर रंजन चौधरी के बयान ने विवाद में खाट डालते हुए अथिर रंजन चौधरी ने पियम मोधी और ग्रह मत्री अमिशा को घुस्पैटिया करार दे दिया और कहा कि इनका घर गुजरात में है और ये लोग दिल्ली आ गए है अधिर रंजन चौधरी के बयान के बाद सियासत में बुबाला गिया और बीजेपी बिफर पड़ी बीजेपी डे कॉंग्रस से माफी की मबाग कर डाली पक्ष के नेता है अधिर रंजन चौधरी जी कॉंग्रस के पूरी बात को रखते है किस प्रकार की भाशा देश के प्रधान मंत्री और ग्रह मंत्री मोधी जी अमिशा जी किसकी जागीर है यह देश किसी की जागीर है कोई एक परिवारवाद दिखता है यहां परिवारवाद की राजनीती दिखती है यह सरकार है सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास प्रधान सेवक की सरकार है ये प्रधान मंत्री नी प्रधान सेवक यहां कोई एक परिवार प्रतम परिवार नहीं है और उसके बाद जिस प्रकार के हमने साशन देखें इस प्रकार की भाषा ये कॉंग्रेस की सोच है माफी मागी जी बीजेपी ने ता जीफियल दरसिंबा राव ने कहा कि अधीर रंजन चौधरी की दिमागी हालत ठीक नहीं है कॉंग्रेस उनका इलाज कराए साथी उन्होंने सोन्या कांधी और राहूल गांधी से भी माफी की मांग कर डाली अधीर रंजन चौधरी ने जो बयान दिया है इसते साफ हो जाता है कि अधीर रंजन चौधरी की दिमागी हालत ठीक नहीं है तो एक सड़ी हुई दिमाग वाला व्यक्ति कांग्रेस का नित्रुत्व कर रहे हैं लोकसभा में और ऐसे बेतुकी बेवकूफी वाले बयान दे रहे हैं हिंदुस्तान हिंदुस्तानियों के लिए है ये घुस पैठियों की आपको वोट बैंक बनाने के लिए नहीं है तो लेकिन अखी धर्म के लोगों के लिए समान है लेकिन जो कांग्रेस के नेता और कांग्रेस के और टी- unlock सी के निता जो कह रहे है तो उनका वोट बैंक होने की जो उनका डर है जो दर सता रही है उनसे, इस प्रकार कि बिगड़ी हुई बोलने में इनको प्रोवक कर रही है इसकी मैं घोर निंदा करता हूँ मैं कांगरेस पार्टी और राहुल गांधी और नेतरी उनके ततकाली प्रेसिजेंट सोनिया गांधी से हम दिमाइड करते हैं कि अधिर रंजन चौधरी के इस बेतु के बयान के लिए कांगरेस पार्ट और अधिर रंजन चौधरी की जो सही माइने में उनका दिमागी हालत ठीक होने के लिए उनसे इलाज करवाएं बीजेपी नेता मरोस्तिवारी ने इशारों में कांगरेस अध्यक्ष सोनिया गांधी को निशाने पर ले लिया और पूचा कि जो लोग इटली से आकर बसे हैं उनके बारे में अधीर रंजन चौधरी का क्या कहना है अधीर रंजन चौधरी जी ने ये तो ठीक कहा कि देश सबका है लेकिन उनको याद रहना चाहिए गुजरात इसी भारत का एक अटूट हिस्सा है भारत का स्रिंगार है और यहां देश के हर प्रांत के हर व्यक्ति का भारत प्यादिकार है लेकिन जो लोग इटली से आ करके यहां बसे हैं जो लोग विदेशों से आ करके इस देश में जिन लोगोंने इस देश को लूटा है उनके बारे में अधिरंजन चौधरी जी का क्या कहना है यह हम जाना चाहते P.J.P. विरोधी दूसरे दलों ने भी अधिर रंजन चौधरी के बयान की आलोशना की और कहा की विरोध वैचारिक होना चाहिए पूरे देश को एक धारा में पिरोग करके तो मैं समाजता हूँ कि NRC हो या CAB जो प्रोपोस्ट है उन सब की बात में भी हमारा जो विरोध होना चाहिए वो मुकम्मल विरोध होना चाहिए वैचारी काधार पर और समविधान की रवायतों के नुरूप होना चाहिए विवाद बढ़ने पर कॉंग्रेस सफाई की मुद्रा में आ गई कॉंग्रेस ने कहा कि वो बांगला भाशी है ऐसे में हिंदी बोलने में बात इधर से उधर हो गई दूसरी स्टेट से आना अलग बात है और किसी दूसरे देश से आना अलग बात है उन्होंने जो कुछ कहा है एक्षुली मैं महसूस करता हूं कि वो बंगाली स्पीकिंग हैं तो कभी-कभी शब्दों के चैन में जरूर उनसे बात इधर उधर हो जाती है जाहिर है कि उनका मतलब हर्गिज यह नहीं है कि वो गुजबैटी है उस तरह के हैं जैसे बंगला देश से आएं कहीं और से हैं वो तो एक जुमला है जिए उन्होंने बोल दिया कि वो भी तो बहार से आए हैं और मतलब गुजरास से आकर दिल्ली में राज कर रहे हैं इस तरह की बात कहिए मैं समझता हूं कि उनकी नियत कभी भी वो नहीं रही होगी पता दे की देश में नागरिकता संसोधन बिल पर बहस जा रही है बीजेपी नेताओं और मंत्रियों की दरफ से लगातार हर राज में अनर्सी लागू करने की बात कही जा रही है बीरो रिपोर्ट के न्यूस इंडिया